नमस्कार, class 6 exercise 3.3 question number 3 का बी पार्ट हम कर रहे हैं। 1258 एक नंबर है, हमें इसका 6 के साथ डिविजिबिलिटी चेक करना, 6 के साथ। तो अभी हमने सीखा कि 6 के डिविजिबिलिटी के लिए इसे 2 और 3 दोनों का डिविजिबिलिटी टेस्ट पास करना होगा। तो सबसे पहले हम डिविजिबिलिटी देखते हैं 2 के साथ। डिविजिबिलिटी बाय 2, 2 के साथ देखने के लिए मैंने ये नंबर लिखा 1258। मैं इसमें से सिर्फ इसका यूनिट प्लेस उठाऊंगा। कौन सा प्लेस उठाऊंगा? यूनिट प्लेस उठाऊंगा। इसका यूनिट प्लेस है 8 और हमें पता है कि 8 जो है वो 2 से डिविजिबल है। 8 is divisible by 2। 8 2 के पहाड़े में आ जाता है, 2 चौके 8। अगर 8 डिविजिबल है तो ये पूरा नंबर भी डिविजिबल होगा। ठीक है, 1258 is divisible by 2। ये हो गया 2 से इसका डिविजिबिलिटी टेस्ट पास कि ये 2 से डिविजिबल है, ये वाला नंबर 1258। अब हमें देखना है 3 का डिविजिबिलिटी टेस्ट। 3 के डिविजिबिलिटी टेस्ट के लिए फिर से मैं नंबर लिखता हूँ 1258 और 3 के डिविजिबिलिटी टेस्ट हमें पता है, उसके लिए हम देखते हैं sum of digits. Sum of digits, sum of digits है, प्लस कर दो इनको, 1 और 2 3, 3 और 5 8, 8 और 8 16। ठीक है बच्चों, 2 और 1 3, 5, 8 और 8 16। अब हमें देखना है कि क्या 16 3 के पहाड़े में 3 का डिविजिबिलिटी है। हमने डिजिट्स का सम निकाला, अगर ये सम 3 से भाग होगा तो ये नंबर भी 3 से भाग होगा, अगर ये सम 3 से भाग नहीं होगा तो ये नंबर भी 3 से भाग नहीं होगा। अब हमें पता है 16 3 के पहाड़े में नहीं आता, 16 3 के पहाड़े में नहीं आता है ना, 5 3 दा 15, 6 3 दा 18, तो 16 तो नहीं आता 3 के टेबल में। तो हम लिखेंगे 16 is not divisible by 3, और अगर 16 डिविजिबल नहीं है तो ये पूरा नंबर भी डिविजिबल नहीं होगा। 1258 is not divisible by 3। तो बच्चों 6 के डिविजिबिलिटी टेस्ट के लिए इसने 2 का टेस्ट तो पास कर लिया, लेकिन 3 के टेस्ट को पास नहीं कर पाया, यह 3 से डिविजिबल नहीं है। और हमने कहा था 2 से डिविजिबल है 3 से नहीं है, या 3 से डिविजिबल है 2 से नहीं है, किसी एक से नहीं है, तो यह नंबर 6 से डिविजिबल नहीं होगा। तो हम लिखेंगे इसका मतलब 1258 is not divisible by 6।
Is not divisible by 6। ये इसका उत्तर है। क्यों नहीं है 6 से भाग? क्योंकि 2 के पहाड़े में तो आता है लेकिन 3 के पहाड़े में नहीं आता, इसलिए यह 6 से डिविजिबल नहीं होगा। तो अभी मैंने आपको अपने दो वीडियोस में आपको मैंने इसका थर्ड क्वेश्चन का ए भाग और बी भाग समझाया है बच्चों। इसके जो बाकी भाग हैं वो आप स्वयं हल कीजिएगा। तो आशा करता हूँ इन वीडियोस को बार बार देखने से, समझने से आपको इसके बाकी भाग करने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आया तो कृपया इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके लाइक करने से हमें और अच्छे और मेहनत से वीडियो बनाने की शक्ति मिलती है। धन्यवाद बच्चों।